नमस्कार स्टूडेंट्स, मैं एक प्रवासक हूँ और आज आपके लिए उत्तरी भारत में स्थित कश्मीर का एक स्थान गुलमर्ग की आपको यात्रा कराने वाला हूँ। जी हाँ स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ते हैं मोहन राकेश रचित एक यात्रा वृतांत, गुलमर्ग की खिड़की से एक रात। इस यात्रा से पहले हम मोहन राकेश जी का एक परिचय ले लेते हैं। मोहन राकेश, उनका जन्म जालंधर पंजाब में सन 1925 में हुआ था। उनके पिता व्यवसाय से वकील थे, परंतु इनके, उनको साहित्य में बहुत ही रुचि थी। अतः राकेश को भी बचपन से ही घर में पर्याप्त साहित्य वातावरण प्राप्त हुआ। उन्होंने हिंदी तथा संस्कृत में एमए तक की शिक्षा प्राप्त की। तत्पश्चात डीएवी कॉलेज जालंधर में हिंदी विभाग के अध्यक्ष के रूप में अध्यापन कार्य किया। कुछ समय तक उन्होंने सारिका कहानी कहानी पत्रिका का सफल संपादन किया और बाद में स्वतंत्र लेखन करते रहे। कहानी लेखन के साथ साथ उन्होंने उपन्यास और नाटक भी लिखे हैं। उनकी प्रमुख रचनाओं में इंसान के खंडहर, नए बादल, एक और आदमी आदि उनके कहानी संग्रह है तथा अंधेरे बंद कमरे, न आने वाला कल प्रसिद्ध उनके उपन्यास हैं तथा आषाढ़ के एक दिन, आधे अधूरे तथा लहरों के राजहंस उनके प्रसिद्ध नाटक हैं। मोहन राकेश मूलतः एक सफल कहानीकार तथा नाटककार हैं और सन 1972 में मोहन राकेश का निधन हुआ। तो आज हम उनकी एक रचना पढ़ने जा रहे हैं, गुलमर्ग की खिड़की से एक रात। ये गुलमर्ग की खिड़की से एक रात यह गद्य उन्होंने अपने पुस्तक परिवेश से लिया है। तो इस यात्रा वृतांत में लेखक ने गुलमर्ग का एक प्राकृतिक सौंदर्य का स्वानुभव विवरण प्रस्तुत किया है। गुलमर्ग का सारा वातावरण उनको अपने में समाया हुआ सा लगता है। गुलमर्ग की एक रात का अकल्पनीय सौंदर्य उनमें बुलाया नहीं जाता। तो स्टूडेंट्स, मोहन राकेश ने जब गुलमर्ग की यात्रा की थी तो ये गुलमर्ग क्या है?
उत्तरी भारत में कश्मीर का एक सुंदर प्राकृतिक रमणीय स्थान है गुलमर्ग। गुलमर्ग की लेखक ने जब यात्रा की थी उसका वर्णन आज हम देखेंगे। गुलमर्ग की खिड़की से एक रात।
कुछ जगह होती है जिन्हें आँख एक बार देखती है तो चौंक उठती है, फिर धीरे धीरे परिचित होकर उदासीन हो जाती है। लेकिन गुलमर्ग ऐसी जगह नहीं है। यानी लेखक कहते हैं कि हम कभी कभी नए स्थान पर जाते हैं तो हमें आश्चर्य रहता है, हमारी आँखें चौंक उठती हैं, हमारी आँखें चौड़ी हो जाती है, अरे वाह कितनी सुंदर जगह है। लेकिन धीरे धीरे वहाँ पर हम रहते हैं, अर्थात बार बार उस स्थान पर जाते हैं तो उस बात से हम परिचित हो जाते हैं, फिर हमें पहले जैसा आश्चर्य नहीं लगता, फिर हम उस बात से उदास हो जाते हैं। लेकिन गुलमर्ग ऐसी जगह नहीं है। मैं जब पहली बार गुलमर्ग गया तो मुझे वहाँ कुछ भी असाधारण नहीं लगा। एक खुला सपाट मैदान, देवदारों के घने झुरमुट और बस, तब मैं घंटे भर में सारा गुलमर्ग देख आया था। तो लेखक जब पहली बार गुलमर्ग गए थे तो उस गुलमर्ग में उन्होंने पहली बार जब गए तो एक घंटे में वो घूमकर आ गए थे। वहाँ कुछ भी असाधारण नहीं लगा, यानी प्राकृतिक जो वातावरण है वहाँ पर खिला हुआ है और वहाँ पर कुछ भी खास क्या है तो देखने के लिए तो देखने जाए अगर हम तो सिर्फ और सिर्फ एक खुला सपाट मैदान है और देवदारों के घने झुरमुट है, घने यानी बहुत ही गहरे, यानी एक जंगल है, उसमें देवदारों के वृक्ष लदे हुए हैं और मैदान है और कुछ देखने लिए के लिए नहीं है। सारा वातावरण प्राकृतिक है। तो जब पहली बार लेखक गए तो एक घंटे में उन्होंने गुलमर्ग का जो ये मैदान है वो देखकर आ गए। मगर बाद में महीने वहाँ रहने पर एहसास हुआ कि पहली बार तो क्या, बाद में भी कभी उस स्थान को पूरा नहीं देख पाया, उसे पूरा कभी देखा ही नहीं जा सकता। शायद यही कारण है कि गुलमर्ग में रहकर वहाँ के साथ व्यक्तियों की आत्मीयता धीरे धीरे इतनी गहरी हो जाती है कि वह अपने आप को भी उस सपाट मैदान का एक हिस्से के रूप में ही देखने लगता है। कांपती तितलियाँ, उठते बादल और बर्फ से चमकती पहाड़ियों की तरह। दूसरी ओर वह पूरा विस्तार जिसमें वह स्वयं भी रहता है, उसे अपने में समाया हुआ सा लगता है। वहाँ का सूर्योदय और सूर्यास्त दोनों संध्याएं हैं, घना कोहरा, पीली धूप और सब कुछ। इसलिए जब व्यक्ति गुलमर्ग से चलता है तो एहसास है अपने से ही बिछुड़ने का, अपने से उस रूप से जो कि इतना परिचित होते हुए भी सदा अपरिचित बना रहता है। यानी लेखक कहते हैं कि जब पहली बार तो घूमने गए थे तो वो एक घंटे में घूमकर आ गए थे। लेकिन बाद में महीनों वहाँ पर रहने पर उन्हें एहसास हुआ कि ये गुलमर्ग का जो मैदान है, उसे कभी पूरा नहीं देखा जा सकता। क्यों ऐसा कहा? क्योंकि वहाँ का जो वातावरण है, वहाँ का जो सौंदर्य है, वो इतना सुंदर है कि इंसान को उसके प्रति लगाव हो जाता है। कश्मीर को तो भारत का स्वर्ग कहा है। तो वहाँ का जो सौंदर्य है, उसमें एक स्थान है जो गुलमर्ग है। तो उस स्थान में प्रकृति के सौंदर्य वातावरण इतना गहरा है कि इंसान को ऐसा लगता है, ऐसा लगता है कि मैं यहाँ पर ही रहूँ, अब मुझे घर जाना अच्छा नहीं लगता। अगर वो अपने घर पर आता है तो वो उस स्थान को छोड़ता है इंसान गुलमर्ग को तो ऐसा लगता है अपने से वो कहीं बिछुड़ रहा है, अपने दोस्त को, अपने यार को कहीं छोड़कर आ रहा है, उसे मन में दुख होता है। यानी उसकी आत्मीयता जो है उन ये स्थान के साथ गहरी हो जाती है। आत्मीयता यानी लगाव। और इंसान भी उस सपाट मैदान के हिस्से के रूप में ही देखने लगता है कि ये भारत का एक स्थान है, वो इतना सुंदर सुंदर है कि हम अपने उस स्थान को, अपने आप को एक उसका हिस्सा मानते हैं। तो वहाँ का सौंदर्य कित, कित कैसा है? तो वहाँ पर रंग बिरंगी भी कांपती तितलियाँ उठती हैं, उठते बादल हैं, बार बार कभी भी वहाँ पर बारिश आ जाती है और बर्फ़ से चमकती पहाड़ी है। और दूसरी ओर क्या है? तो वह पूरा विस्तार जिसमें स्वयं भी रहता है, यानी इंसान रहते हैं, उस स्थान के बारे में लेखक ने कहा है जिसमें वह स्वयं भी रहता है। तो वो वहाँ पर मैदान है, देवदारों के वृक्ष है और लेखक का जो रहने का स्थान है, अपने आप को भी एक हिस्से के रूप में देखा है और अपने आप में समाया हुआ सा लगता है। और वहाँ पर देखने के लिए दोनों संध्याएँ, यानी कौन कौन सी दोनों संध्याएँ? सूर्योदय। सूर्योदय किससे कहते हैं? सूर्य वत्ता उदय यानी सुबह का समय, और सूर्यास्त, सूर्य वत्ता अस्त, शाम, ये दोनों संध्याएँ देखने लायक होती हैं। और घना कोहरा, पीली धूप और सब कुछ। इसलिए जब व्यक्ति गुलमर्ग से चलता है तो एहसास होता है अपने से ही बिछुड़ने का। तो जब कोई भी इंसान गुलमर्ग आता है तो उसे अपने ऐसा बढ़िया सुंदर वातावरण लगता है। जब वो वहाँ से अपने घर की तरफ आता है तो उसे दुख होता है और मन ही मन ऐसी कल्पना करता है कि हमें यहाँ रहने मिले तो कितना अच्छा।
उसने अपने उस रूप से जो इतना परिचित होते हुए भी सदा अपरिचित बना रह जाता है। यानी कभी भी इंसान उस स्थान पर जाएगा तो वहाँ पर हमेशा कुछ नया ही वातावरण बना रहता है। कभी जाते हैं तो कभी बारिश गिरती है और कभी जाते हैं तो कभी पीली धूप देखने को मिलती है, कभी जाते हैं तो वहाँ पर बर्फ़ गिरती है। तो हम कभी कल्पना नहीं कर सकते कि आज हम जाएँगे तो ऐसा वातावरण होगा। एक कुछ समय के बाद बारिश भी हो सकती है और कुछ ही पल के बाद धूप भी निकल सकती है। यानी किस किस, जब हम जाते हैं तो किस समय कौन सा वातावरण है उसकी हम कल्पना नहीं कर सकते। इसलिए कहते हैं लेखक, ये परिचित होते हुए भी सदा अपरिचित बना रहता है। गुलमर्ग में सपने उन फूल बनकर उठते हैं। गुलमर्ग में सपने फूल बनकर उगते हैं। हरियाली के आर पार लाल लाल छतों के ऊपर आकाश में आँखें मुग्ध होकर देखती रहती है और फूलों में नए नए रंग भर जाते हैं। वातावरण में नई नई कोपलें फूट आती है। हर क्षण नए नए अनुभव, नए रोमांच की सृष्टि होती है। तो लेखक क्या कहते हैं कि हमें इतना परिचित होते हुए भी अपरिचित क्यों लगता है? तो वहाँ का जो वातावरण है उसके लेखक ने उसका जो वातावरण है उसका लेखक ने वर्णन किया है कि गुलमर्ग में सपने फूल बनकर उगते हैं। जिस तरह वहाँ पर हम कभी जाते हैं और सपने सजाते हैं कि आज हम वहाँ पर घूमने जाएँगे, गुलमर्ग को पूरा देखेंगे, उसका सौंदर्य का हम रसपान करेंगे, तो हमारे मन में भी एक फूल की तरह हमारे मन में भी सपने उठते हैं। गुलमर्ग में सपने फूल बनकर उगते हैं। क्यों ऐसा लेखक ने कहा कि गुलमर्ग में सपने फूल बनकर उगते हैं? कि गुलमर्ग में रंग बिरंग भी फूल उग जाते हैं और सुंदर फूल है, तो इसी तरह हमारे मन में भी फूल की तरह रंग बिरंगी सपने उठते हैं कि हम भी कभी उस स्थान को यानी गुलमर्ग को देखने जाएँगे और हम भी वहाँ पर घोड़े सवारी करेंगे, घूमेंगे, ऐसे सुंदर सुंदर कल्पनाएँ करते हैं। तो हमारे सपने फूल की तरह रंगीन रहते हैं। इसीलिए लेखक ने कहा है कि गुलमर्ग में सपने फूल बनकर उगते हैं। हरियाली के आर पार लाल लाल छतों के ऊपर आकाश में आँखें मुग्ध होकर देखती रहती है और फूलों में नए नए रंग भर जाता है।
क्यों ऐसा लेखक ने कहा कि हरियाली के आर पार, हरियाली के आर पार यानी जो सपाट मैदान है उसके उसके ऊपर जो हरी हरी जो घास उगी है, इसलिए कहा है हरियाली के आर पार। और जो देवदारों के वृक्ष हैं और वृक्ष के ऊपर, ऊपरी सतह पर, ऊपरी हिस्से में, ऊपरी भाग में, वहाँ पर जो फूल उगते हैं देवदारों के वृक्ष के ऊपर, तो वो ऊपर से जब हम देखते हैं तो उसके ऊपर, उसके छत के ऊपर लाल लाल फूल उग जाते हैं। तो ये गुलमर्ग तो है, वो तो पूरा एक मैदान है और देवदारों का वृक्ष है, वो पूरा वातावरण है, वो हरियाली है, यानी हमें ग्रीन ग्रीन देखने को मिलता है। लेकिन जब हम बहुत ही ऊपर से देखते हैं, ये देवदारों के वृक्ष के ऊपर को हम ऊपर से देखते हैं तो उसके ऊपर जो लाल लाल फूल लग जाते हैं, तो लाल लाल छतों के ऊपर और आकाश में आंखें मुग्ध होकर देखती रहती हैं और नीचे से हम ऊपरी ओर देखते हैं आकाश की ओर, तो हमें वो सीन जो है, वो जो सौंदर्य है, इतना अच्छा लगता है कि आंखें मुग्ध होकर देखती रहती है। यानी हम बस वो सुंदर चीज़ हम देखते ही रहते हैं, देखते ही रहते हैं और फूलों में नए नए रंग भर जाते हैं। यहाँ यानी वहाँ पर रंग बिरंगी नए नए फूल हैं। वातावरण में नई नई कोपलें फूट जाती हैं, यानी नए नए फूल हर रोज़ उगते रहते हैं। हर क्षण एक नए नए अनुभव और नए रोमांच की सृष्टि होती है। यानी वो वातावरण है वो हमें रोमांचित कर देता है, यानी हमारे मन में एक नया भाव पैदा करती है कि नहीं, हमें इसी स्थान में रहना है, हमें यह अच्छा लगता है। बादलों के पोर्टिको के नीचे लोग बाहें फैलाए घास पर बैठे हैं। પોર્ટિકો, પોર્ટિકો યાની બરામદા, ગુજરાતીમાં આપણે વાડો અથવા તો ચોક કહીએ. એટલે ત્યાં આગળ વાદળો એટલા બધા નીચા હોય છે કે જાણે આપણે વાદળોના આંગણામાં બેઠા હોઈએ, વાદળોના ચોકમાં બેઠા હોઈએ. बादलों के पोर्टिको के नीचे लोग बाहें फैलाए घास पर बैठे हैं। यानी वो जो स्थान है गुलमर्ग का, वहाँ वो एक पर्वतीय स्थान है, तो बादल वहाँ पर हमें नीचे नीचे उठते मंडराते रहते ऐसा लगता है। तो बादलों के पोर्टिको के नीचे लोग बाहें फैलाकर घास पर बैठे हैं, यानी आराम से बैठे हैं उस मैदान में। दूर दूर तक सैलानियों की पंक्तियां घोड़े दौड़ाती नजर आती है। सैलानियां यानी जो लोग घूमने आए हैं उस यात्रालुओं को हम सैलानियां कहते हैं। तो ये सैलानियां जो लोग हैं वो घोड़े दौड़ाती नजर आती है।
रंगों के कुछ कुछ बिंदु हरियाली के पट पर जहाँ तहाँ छिटके हैं। यानी लेखक क्या कहते हैं कि रंगों के कुछ कुछ बिंदु हरियाली के पट पर जहाँ तहाँ छिटके हैं। यानी ऐसा क्यों कहा कि रंगों के कुछ कुछ बिंदु हरियाली के पट पर जहाँ तहाँ छिटके हैं। तो हरियाली यानी कौन सी हरियाली? तो ये जो सपाट मैदान है, उसके ऊपर जो घास उगी हुई है, वो पूरा वातावरण जो पूरा मैदान है, वो हरा है। इसलिए कहा है कि हरियाली के पट पर जहाँ तहाँ रंगीन बिंदुओं छिटके हैं, यानी जो लोग घूमने आए हैं, सैलानियाँ यानी घूमने आए हुए लोग, वो नए नए रंग बिरंगी कपड़े पहनकर वहाँ तहाँ अपने ग्रुप बनाकर अपने दोस्तों के साथ उस मैदान पर आराम से बैठे हुए हैं। यानी हम जब ऊपर से वो देखते हैं तो पूरा हरा मैदान है और लोग इस तरह बैठे हैं रंग रंग रंगीन कपड़े पहनकर, किसी ने लाल कपड़े पहने हैं, किसी ने पीले पहने हैं। तो ऐसा लग रहा है कि हरियाली के पट पर जहाँ तहाँ कहीं रंगीन बिंदु हमने कहीं डाल दिए हों। आप इस चित्र में भी देख सकते हो। सहसा प्रकाश से नन्ही नन्ही पारदर्शक बूंदें पड़ने लगती हैं। यानी लोग उस हरे मैदान में रंगीन कपड़े पहनकर आराम से खुशी से बैठे हुए हैं। लोग उस सौंदर्य का आनंद ले रहे हैं। सहसा सहसा यानी तुरंत, जो लोग बैठे हुए हैं तुरंत, सहसा यानी तुरंत, वहाँ पर प्रकाश से नन्ही नन्ही पारदर्शक बूंदें पड़ने लगती हैं। यानी वहाँ पर अब बारिश शुरू हो हो गई है, बर्फ गिरने लगती है। यहाँ पर क्या कहा है कि पारदर्शक बूंदें पड़ने लगती है, यानी अब बारिश शुरू हो गई है। लोग आराम से बैठे हुए थे, उस सौंदर्य का आनंद ले रहे थे, लेकिन अब वहाँ पर बारिश गिरने लगती है। रंगीन बिंदुओं का पूरा विस्तार एक बार सिहर जाता है और अपने आप को समेटने लगता है। यानी जो रंगीन बिंदुओं यानी लोग जो नए नए रंगीन कपड़े पहनकर बैठे हुए थे, जिसे लेखक ने रंगीन बिंदुओं कहा था कि दूर से देखते हैं तो हमें रंगीन बिंदुओं की तरह वो मालूम पड़ता है, दिखाई देते हैं। तो वो रंगीन बिंदुओं को पूरा विस्तार एक बार सिहर जाते हैं। यानी वहाँ पर जो लोग बैठे हुए थे वो बारिश गिरने से वो लोग सिहर जाते हैं, यानी खुश हो जाते हैं और सिहर जाते हैं। वो लोग अपने उस स्थान से उठ जाते हैं और अपने आप को समेटने लगता है। यानी अब वो अपने सुरक्षित स्थान पर जाने की कोशिश करते हैं, अपने आप को समेटने लगता है। हरियाली का सपना कुहासे के फूल में बदल जाता है। जो पूरा हरा मैदान था वो अब कुहासे के फूल में बदल जाता है और मैदान सुरमई आभा ओढ़ लेता है।
जो पूरा हरा मैदान था, वो अब हमें सुरमई आभा ओढ़ लेता है। सुरमई सुरमई यानी काला रंग। વિદ્યાર્થી મિત્રો, અહીંયા આગળ એક ગુજરાતીમાં એક સમજ આપવા જેવી છે. સુરમય આભા એટલે કાળા રંગનું આખું વાતાવરણ થઈ જાય. આપણે ઘાસ હોય, મેદાન, એ આમ તો લીલું જોવાતું હોય છે, હરું મેં આમ લીલું લીલું મેદાન જોવાતું હોય છે, હરી હરી ઘાસ. પરંતુ જ્યારે વરસાદ પડે છે ત્યારે આખું વાતાવરણ જાણે સુરમો, સુરમાનો રંગ જોયો છે ને આપણે, આંખમાં આંજવાનો જે સુરમો હોય છે એનો રંગ કાળો હોય છે. તો જાણે મેદાન આખું કાળું કાળું દેખાતું હોય ને એવું થઈ જાય છે, ત્યાં અંધારું થઈ જાય છે. मैदान सुरमई आभा ओढ़ लेता है, यानी सुरमई, सुरमई यानी काला रंग। जो हरा मैदान था, अब बारिश गिरने से वहाँ पर पूरा वातावरण में अंधेरा छा जाता है, इसलिए वो हरा मैदान अब हमें काला दिखने लगता है। हम कभी सुरमई आभा, सुरमई आभा का अर्थ होता है काली आभा। जब हम सुरमा आँख में आंचते हैं तो उसका रंग भी काला है। तो मैदान एक तरह से सुरमई आभा ओढ़ लेता है। पहले तो हमें जब धूप थी तो हरा दिख रहा था, लेकिन अब काला दिख रहा है, वहाँ पर अंधेरा छा गया है, इसलिए अब मैदान हमें काला दिखने लगता है, अंधेरा छा गया है। अब चारों तरफ धुंध ही धुंध है, यानी अंधेरा ही अंधेरा है। बेबस होकर फैले पगडंडिया की पतली पतली नरम बाहें, जब तक बादल बरसेगा बाहें फैली रहेगी, ऐसी ही कोमल, विस्मृत और निढाल। तो लेखक क्या कहते हैं कि जब ये बारिश बारिश गिर रहा है, अब चारों ओर धुंध ही धुंध है, यानी अंधेरा ही अंधेरा है। बेबस होकर ये फैली पगडंडिया, पगडंडिया यानी एक छोटा सा रास्ता, जो चलने के लिए जो रास्ता बना हुआ है लोगों के लिए, उसे हम कहते हैं पगडंडिया। वो भी पतली पतली और नरम बाहें, यानी वो भी सकरी यानी चौड़ी नहीं, सकड़ी सकड़ी जो लोगों के चलने के लिए एक छोटा सा रास्ता बना हुआ है, वो ऐसी नरम की नरम रहेगी। कब तक? कि जब तक बारिश गिरेगी। पगडंडिया हमें कैसे मालूम होती है? तो बेबस, विस्मृत और निढाल, कि ये जो पगडंडी है वो हमें कोमल दिखती है, यानी नाजुक, विस्मृत यानी जिसे हम कभी भूल नहीं सकते, और निढाल यानी वहाँ पर जाना भी अच्छा लगता है और जाते हैं तो ऐसा लगता है अरे यार यहाँ ना आते तो अच्छा लगता, और जाते हैं तो उसका सौंदर्य ऐसा लगता है कि नहीं, इसका अनुभव तो हमें करना ही चाहिए। यानी हमारे मन में एक तरफ आनंद है और एक तरफ थोड़ा सा डर बना हुआ है।
यानी वहाँ पर बारिश गिरती है तो लोगों में थोड़े थोड़ा सा डर है और थोड़ा सा आनंद है। यानी खुद सबको लोगों को अच्छा लगता है, मन में थोड़ा सा डर है कि अब क्या होगा, हम भीग जाएँगे, लेकिन उसका जो आनंद है वो अपार है। यानी डर के साथ उसमें बहुत ही ज़्यादा आनंद की अनुभूति रहती है। सूरज चमकेगा तो फूलों में नया सपना जन्मेगा। आकाश में बादलों के नन्हे नन्हे द्वीप इधर उधर भटकते फिरेंगे। तो वहाँ का वातावरण कैसा है कि जब बारिश बंद हो जाएगी और सूरज चमकेगा तो फूलों में नया नया सपना जन्मे, जन्मेगा। यानी फूल की तरह हमारे मन में भी लोग फिर से उस स्थान को घूमने के लिए आ जाएँगे। अभी बारिश गिर रही है, लोग सुरक्षित स्थान पर चले गए हैं, लेकिन जैसे ही बारिश बंद हो जाएगी और सूरज चमकेगा तो वापस लोग नए सपने के साथ आ जाएँगे। फिर घोड़े सवारी करेंगे, उस मैदान में खेलेंगे, ऐसे ऐसे घूमने के लिए वापस उनकी जो इच्छाएँ होगी वो पूर्ण करने के लिए घूमने के लिए आ जाएँगे। आकाश में बादलों के नन्हे नन्हे द्वीप इधर उधर भटकते फिरेंगे। द्वीप, द्वीप का अर्थ
होता है छोटा सा टापू।
तो बादलों के जो समूह है वो इधर इधर घूमते हमें दिखाई पड़ते हैं। भेड़ों और बकरियों के रेवड़ पगडंडियों पर टक जाएँगे। जब बारिश गिरती है वहाँ पर तो सभी लोग सुरक्षित स्थान पर चले जाते हैं। तो जो पगडंडियाँ थी, यानी छोटा जो रास्ता था चलने के लिए, तो वहाँ पर भेड़ों और बकरियाँ, तो उनकी जो रेवड़ है, रेवड़ का अर्थ होता है समूह, तो भेड़ और बकरियों का जो समूह है वो भी सुरक्षित स्थान पर जाएँगे। तो वो जो पगडंडी है, जो रास्ता है, वहाँ पर उनके पैर छप जाएँगे। दिन तब रात की प्रतीक्षा करता सा प्रतीत होता है। यानी जो दिन में आते हैं वो प्रतीक्षा करते हैं कि कब वहाँ पर रात हो, और रात आएगी तो सब कुछ खामोश हो जाएगा। मैदान की वह खामोशी भी जो दिन के समय इतनी वाचाल हो जाती है। यानी वहाँ पर जो लोग घूमने आते हैं वो दिन में तो ऐसे घूमते हैं, लेकिन वो लोग रात की प्रतीक्षा करते हैं। प्रतीक्षा, પ્રતીક્ષા એટલે રાહ જોવી ગુજરાતીમાં। दिन तब रात की प्रतीक्षा करता सा प्रतीत होता है। प्रतीत होता है यानी ऐसा लगता है। और रात आएगी तो सब कुछ खामोश हो जाएगा, यानी सभी लोग रात में अपने सुरक्षित स्थान पर चले जाएँगे। मैदान की वह खामोशी भी जो दिन के समय इतनी वाचाल हो जाती है। वाचाल यानी शोर बकोल। जो लोग दिन में घूमने आते हैं तो रात होते हमें ऐसा सन्नाटा देखने को मिलता है कि यहाँ पर कभी भी कोई इंसान आया नहीं है, और जैसे ही दिन आएगा तो लोग का, का शोरगुल और वाचाल, वाचाल यानी उनकी आवाज़ बोलचाल, वो सब दिन में वापस मालूम हो जाता है। लेकिन जैसे ही रात आई कि सभी लोग सुरक्षित स्थान पर चले जाते हैं, क्योंकि रात को ठंड भी ज़्यादा लगती है और अंधेरा भी है, बारिश भी गिर जाती है तो इसलिए रात के समय कोई इस मैदान पर नहीं रुकता और सभी लोग सुरक्षित स्थान पर चले जाते हैं। लेकिन जैसे ही दिन होगा तो वापस वो लोग घूमने आ जाएँगे। इसीलिए लेखक ने कहा, रात आएगी तो सब कुछ खामोश हो जाएगा और मैदान की वह खामोशी जो दिन के समय इतनी વાચાલ हो जाती है। વાચાળ, વાચા એટલે એક જાતનો અવાજ, જેમ મનુષ્યની વાચા હોય, અવાજ હોય, એવી રીતે. એટલે દિવસે શોરગુલ હોય છે અને રાત્રે સન્નાટો. अब हमें लेखक अपना अनुभव बता रहे हैं कि जब वो घूमने के लिए गुलमर्ग गए थे और वहाँ की एक होटल में रुके थे, उस होटल की खिड़की से उनको जो अनुभव हुआ है, तो ये पाठ में उन्होंने यही दोहराया है इस गद्य में कि गुलमर्ग की खिड़की से एक रात, तो गुलमर्ग में एक होटल की खिड़की से उनका जो अनुभव हुआ है, अब उसका वर्णन करते हैं लेखक।
गुलमर्ग की वह रात मुझे कभी नहीं भूलेगी। मैं होटल की खिड़की में खड़ा था। दूर, बहुत दूर सामने से एक बरसती घटा मेरी तरफ बढ़ती आ रही थी। मैं उस घटा की प्रतीक्षा कर रहा था कि कब वह मुझ तक पहुँचे और मुझे अपने में लपेट ले। बरसती घटा में घिर जाने से बड़ा सुख मैंने बहुत कम जाना है। घटा ऊपर से घिर आए और व्यक्ति को छोटा करके उस पर छा जाए, यह इससे अलग स्थिति है। इस बार आती हुई घटा का हर संकेत मेरे सामने था और मैं उसके बराबरी का होकर अपनी खिड़की से उसे बुला रहा था कि आ आ आ, मैं तुझसे कमज़ोर नहीं हूँ। हवा तेज थी, मगर घटा तेज़ी से नहीं बढ़ रही थी। हालाँकि तूफान बहुत उठा था। बार बार जोर की गरज होती थी, जिससे धरती और आकाश की सिराएँ कांप जाती थी। बार बार सामने के चित्रपट पर बिजली कांधती थी और प्रकाश का वह भयानक विस्फोट हर चीज को नंगा कर जाता था। मैं खुश था कि थोड़ी देर में यह बूंदें मेरे ऊपर बरसेगी, बिजलियों का यह कहर मेरे ऊपर टूटेगा। मैं बाहें फैलाकर सामने से उसे अपने ऊपर लेने के लिए तैयार था। यानी स्टूडेंट्स, लेखक जब गुलमर्ग गए थे और एक होटल में ठहरे थे, तो उस होटल की खिड़की से वो एक बहुत दूर एक बरसती घटा उनके तरफ आ रही थी। घटा, घटा यानी
बादल। तो बारिश करते हुए जो घटा थी, वो उनकी तरफ़ आ रही थी और तूफ़ान भी था, काफ़ी तूफ़ान उठा था और बिजली भी कांधती थी, यानी बिजली भी कड़ाका कर रही थी। मैं प्रतीक्षा कर रहा था कि कब वह मुझ तक पहुँचे। लेकिन ये लेखक जो थे, वो यूँ समझते थे कि ये जो बादल है, बारिश करता हुआ जो बादल मेरी तरफ़ आ रहे हैं, वो मेरे ऊपर आ जाए और मैं उस बादल के अंदर चला जाऊँ। यानी ये बहुत ही बड़ा बादल हो और इसके अंदर मैं सबसे छोटा दिखूं। लेकिन लेखक कहते थे कि मैं उसे बुला रहा था कि आ आ आ, मैं तुझसे कमज़ोर नहीं हूँ। ऐसे समय में इंसान को कभी कभी डर लग जाता है कि अंधेरा काला बादल आ रहा है। दिन में ही पूरा अंधेरा छा जाता है, बिजली कड़कने लगती है तो इंसान को थोड़ा डर लगता है। लेकिन लेखक कहते हैं, मैं तुझसे कमज़ोर नहीं हूँ। और तूफ़ान भी बहुत उठा था, लेकिन धीरे धीरे ये शांत होता जा रहा था। और जब बिजलियाँ काटती थी, बिजली जब गरजने लगती थी, तब धरती और आकाश की सिराएँ काँप जाती थी। यानी उस समय पूरा अंधेरा था जब बादल आता है तब, और जब बिजली होती है उस समय इतना प्रकाश देता है कि उससे पता चलता है कि कहाँ धरती है और कहाँ आकाश है। और ये भयानक विस्फोट हर चीज़ को नंगा कर रहा था। लेखक ने कौन से शब्द का प्रयोग किया है कि भयानक विस्फोट, यानी बिजली का जो कड़ाका होता है वो उसके साथ जो प्रकाश होता है उसमें हर चीज़ नंगा कर जाता था, यानी सब चीज़ दिखाई देती है। पहले अंधेरे में कुछ भी नहीं दिखाई देता था, लेकिन जब बिजली कड़कती है तब सब कुछ दिखाई देता है। इसीलिए कहा कि भयानक विस्फोट से हर चीज़ को नंगा कर जाता था। मैं खुश था कि थोड़ी देर में ये बूंदें मेरे ऊपर बरसेगी और बिजली का कहर, कहर यानी प्रकोप भी मेरे ऊपर टूटेगा। मगर अचानक हवा रुक गई, बढ़ता हुआ तूफान जहाँ का तहाँ ठिठक गया और दूर ही पर कटे पंछी की तरह दम तोड़ने लगा। यानी तूफान तो बहुत ज़्यादा था, ये जो बारिश गिरता हुआ जो बादल था वो लेखक की ओर आ रहा था, लेकिन तूफान रुक गया और ये बादल पूरा बिखर गया। किस तरह बिखर गया कि दूर पर कटे पंछी की तरह। यानी पर का अर्थ यहाँ पर हमें पंख लेना है, पंख कटे हुए पंछी की तरह, यानी जैसे कि तैसे पंखे रह जाते हैं, अब उड़ नहीं जाते, उड़ नहीं सकते। इसी तरह ये बादल भी अब रुक गए हैं।
बिजली की सांस रुकने लगी और मेरी भी। लेखक क्या कहते हैं? बिजली की सांस रुकने लगी और मेरी भी, क्योंकि हवा रुक जाने पर मुझे भी बहुत ऊँचे आसमान से नीचे आना पड़ा था। ऐसा लेखक ने क्यों कहा कि बिजली की सांस रुकने लगी? क्योंकि जब बादल आ रहा था उस समय बिजली हो रही थी, लेकिन अब बादल बिखर गए हैं और जो तूफान था वो भी रुक गया है, इसलिए जो बिजली थी वो अब रुक गई है। वो बिजली की जो सांस थी वो रुक गई है। और लेखक को तो उत्साह था कि वो बादल कब मेरे पास आए, लेकिन अब बादल बिखर गए हैं तो उन वहाँ उनके पास नहीं आ सकेंगे, अब वहाँ तक बादल नहीं आ पाएँगे। इसलिए कहते हैं लेखक कि अब मेरी भी सांस रुक गई है। पहले तो उनको उत्साह था, लेकिन अब उनका उत्साह शांत हो गया है। और कहते हैं कि हवा रुक जाने से मुझे भी बहुत ऊँचे आसमान से नीचे आना पड़ा। यहाँ पर उन्होंने जो कल्पनाएँ की थी कि मैं बादल का सामना करूँगा, मैं उससे डरने वाला नहीं हूँ, वो बिजली के सामने मैं डरने वाला नहीं हूँ, उसके सामने उसका बराबर उसकी बराबरी करूँगा। लेकिन अब हवा रुक गई है, बादल भी बिखर गए हैं, तो लेखक जो आसमान में उड़ रहे थे, कल्पना कर रहे थे कि मैं हिम्मत वाला हूँ, तेरी बराबरी करूँगा, लेकिन अब उनके जो इच्छा जो थी वो अब मारनी पड़ेगी। इसीलिए लेखक ने कहा कि हवा के रुक जाने पर मुझे भी बहुत आसमान से नीचे आना पड़ा। यहाँ पर उन्होंने लेखक ने का अर्थ आसमान से नीचे आना यानी जो बड़े-बड़े सोच रहे थे, अब वो सोच नहीं करनी है। तूफान का जोम उतर गया, उसके साथ मेरा भी जोम यानी जोश, उत्साह। तूफान रुक गया है तो अब लेखक का जो उत्साह था, जो जोश था, वो भी रुक गया है। मैं उसके बराबरी का कभी नहीं हो सका। वे ऐसे क्षण थे जो जीवन में दो एक बार ही आते हैं। गुलमर्ग में रहते हुए ऐसे क्षण हर किसी के जीवन में किसी न किसी रूप से अवश्य आते हैं। तभी तो मुद्दत तक वहाँ रुक रह चुकने पर भी कोई आकर्षण व्यक्ति को खींचकर वहाँ ले आता है। यानी लेखक क्या कहते हैं कि ये जो गुलमर्ग है वहाँ पर ऐसे क्षण यानी बादल की बरोबरी करना, बिजली, ये बारिश बरसती हुई घटा, ये सब देखने का जो मौका है, जो अवसर है, वो व्यक्ति को एक दो बार ही मिलता है। गुलमर्ग में रहते हुए ऐसे क्षण हर किसी के जीवन में किसी न किसी रूप से अवश्य आते हैं, लेकिन ज़्यादा नहीं आते। तभी तो मुद्दत वहाँ रह चुकने पर भी कोई आकर्षण व्यक्ति को फिर खींचकर वहाँ ले जाता है। यानी गुलमर्ग में और तो कुछ भी नहीं है, वहाँ का जो वातावरण का जो सौंदर्य है वही व्यक्ति को खींचा जा सकता है, वरना वहाँ है क्या, बस एक सपाट मैदान है जहाँ गोल्फ खेली जा सकती है। गोल्फ एक खेल का नाम है।
व्यक्ति क्यों बार बार जाना चाहता है? क्या गोल्फ खेलने के लिए? और लेखक ने प्रश्नार्थ करके हमें उसके प्रति आकर्षित कर दिया कि गुलमर्ग में और है क्या? एक सपाट मैदान है और देवदारों के वृक्ष हैं तो क्या लोग सिर्फ़ गोल्फ खेलने के लिए जाते हैं? नहीं, वहाँ का जो वातावरण है, वो व्यक्ति को खींच कर लाता है। कभी हम जाएँगे तो कभी बारिश गिरती है तो कभी पीली धूप देखने को मिलती है और कभी तो ऐसा व्यू गिरता है, यानी ऐसा बर्फ़ गिरता है कि व्यक्ति को बहुत ही मुश्किलों का सामना करना पड़ता है। और वो उस मुश्किल के सामना करते हुए उस बर्फ़ जब गिरती है, वो मुश्किल है, लेकिन उसका जो आनंद है, वो व्यक्ति के जीवन में कुछ आनंद और भी बढ़ा देता है। यानी लोग, लोगों को वहाँ का जो वातावरण है बदलता हुआ, हर समय नया अनुभव और रोमांचित करने वाला जो वातावरण जो है, उसका वो रमणीय सुंदर स्थान और वहाँ का वातावरण, वही व्यक्ति को बार बार खींच कर लाता है। और लेखक ने जो अपना भी अनुभव बताया था कि वो गुलमर्ग के एक दिन होटल में रुके थे, उस होटल में लेखक उस बादल की बराबरी नहीं कर पाए। बरसती हुई घटा के साथ उनको भी आसमान से नीचे उतरना पड़ा था, यानी उनके जो बड़ी बड़ी इच्छाएँ रखी थी, लेकिन इच्छाएँ पूर्ण नहीं हो सकी। इसलिए जब वो मन से मन मन ही मन आसमान में उड़ रहे थे तो लेखक को भी अपनी कल्पना की दुनिया से आसमान से नीचे उतरना पड़ा था। तो लेखक ने अंतिम दो प्रश्न हमें हमारे सामने रख दिए कि व्यक्ति बार बार वहाँ क्यों जाना चाहते हैं? क्या गोल्फ खेलने के लिए? नहीं, गोल्फ खेलने के लिए नहीं, लेकिन वहाँ का जो वातावरण है वही व्यक्ति को बार बार आकर्षित करता है। तो यहाँ पर जो लेखक का अनुभव था, गुलमर्ग की खिड़की से एक रात, इस शीर्षक से जो गद्य था वो गद्य यहाँ पर पूर्ण होता है। और ये पूरा गद्य गुलमर्ग की खिड़की से एक रात लेखक मोहन राकेश ने परिवेश से लिया है। अस्तु।